नमस्कार दोस्तों, Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ी अपडेट RRB NTPC के छात्रों के लिए आ रही है और यहाँ पर दोस्तों ये बात चौंकाने वाली है। चौंकाने वाली बात दोस्तों इसलिए है क्योंकि बहुत सारे छात्र यहाँ पर Absent हो रहे हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। अब आप सोचिए लेवल 5 के अंदर जहाँ पर इतनी अच्छी अच्छी पोस्ट हैं, जैसे कि आपका सीनियर सीसीटीसी है, आपका गार्ड की पोस्ट है, इतनी अच्छी पोस्ट होने के बावजूद भी बहुत सारे छात्र यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर Absent हो गए हैं। तो चलिए यहाँ पर पूरा अपडेट यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए ये आरआरबी चंडीगढ़ की तरफ से अपडेट है और यहाँ पर आप देखेंगे notice for the candidate who fail to report for the document verification on the regular date for the R R for the NTPC post of C number one दो हज़ार उन्नीस। यानी कि ये नोटिस उन कैंडिडेट के लिए है जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अटेंड करने में फेल हुए, मतलब वहाँ रिपोर्ट ही नहीं किया। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दोस्तों बोला गया है 21/11/2022 को आरआरबी ने एक नोटिस जारी किया था और it, it was informed that the candidate who fail to report for document verification on the regular date assign to them in their call letter with valid reason a second and final chance to attend the document verification is kept on the block date. यहाँ पर दोस्तों आपको एक 21/11/2022 को एक नोटिस जारी किया था और इसमें आपको ये बताया था ऐसे छात्र जो किसी रीज़न की वजह से, आ, जो असाइन डेट उनको दी गई थी, यानी जो डेट दी गई थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अटेंड, आ, वहाँ पर प्रेजेंट होने के लिए, अगर उसमें किसी वैलिड रीजन की वजह से प्रेजेंट नहीं हुए हैं तो उनको एक अलग से और एक फाइनल चांस दिया जाएगा, वो अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उस ब्लॉक डेट में करवा सके। It was further informed that in the eventually of failure to report the document verification on the schedule, uh, dates, it is, uh, uh, tantamount, uh, tantamount to rejection of candidate unless it is supported by documentary evidence that the candidate had to appear in university, government examination or due to sickness of the, uh, candidate. और यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे छात्र यहाँ पर Absent हुए हैं, तो उसमें क्लियरली बता रखा है कि यहाँ पर या तो आपका कारण ये होना चाहिए आप किसी यूनिवर्सिटी या गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की वजह से यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रेजेंट नहीं हुए, या दोस्तों आप किसी कारण से बीमार हो गए इस वजह से आप प्रेजेंट नहीं हुए, ये आपको वहाँ पर एविडेंस देना पड़ेगा डॉक्यूमेंट की फॉर्म में। आगे यहाँ पर बोल रखा है in such case only the candidate will be provided the last and final opportunity. इन्हीं रीजन की वजह से कैंडिडेट को यहाँ पर दूसरा मौका दिया जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों बोला गया है देखिए in the document verification on twenty six of December 2022, यानी कि 26 दिसंबर 2022 को यहाँ पर आरआरबी चंडीगढ़ में दोस्तों अपना DV यहाँ पर करवा सकते हैं। आगे यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देखिए due to large number of absentees during regular DV the above order is partially modified with following schedule of block dates. अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर छात्रों की जो संख्या है बहुत ज़्यादा हो गई है Absent में, इस कारण से रेलवे ने जो डेट थी ना 26 दिसंबर की उसमें बदलाव किया है। और यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर दोस्तों दूसरा नोटिस जारी किया गया है और यहाँ पर आप देखेंगे the candidate who fail to report the document verification from Fifth of December to thirteen of December, यानी कि जो पाँच दिसंबर से और तेरह दिसंबर के बीच जो छात्र हैं जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना था और जो प्रेजेंट नहीं हुए हैं, वो दोस्तों अब छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को यहाँ पर अपना DV करवा सकते हैं। और दूसरा यहाँ पर देखिए, जो कैंडिडेट जिनकी एग्जाम चौदह, वो आपका जिनका DV चौदह बारह से लेकर तेईस बारह के बीच होना था, वो दोस्तों अब अपना DV यहाँ पर सत्रह सत्ताईस बारह दो हज़ार बाईस को करवा सकते हैं, यानी कि दो डेट अब यहाँ पर रखी गई हैं। और यहाँ पर देखिए, it is further informed that the candidate schedule for twenty six of December will not be entertain on twenty seventh of December, यानी कि जिन कैंडिडेट को यहाँ पर छब्बीस दिसंबर को बुलाया जा रहा है वो सत्ताईस को यहाँ पर नहीं करवा सकते, इस बात का विशेष ध्यान रखा जाए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी बड़ी मात्रा में छात्र यहाँ पर Absent हो रहे हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर। तो यहाँ पर ये अपडेट था जो रेलवे की तरफ से आ रहा था। तो दोस्तों रेलवे के latest update पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।